गुड मारिंग स्टूड़न्ट तो हमने जैसे बात की थी कि अमारा फर्स सेम्वे से तो खतम हो गए बराबर लेकिन जो बोड ने नियम लिये है कि 19, 11, 12 के जो 30% कोर्स था उनिकालना था बराबर तो हमारे में भी निकाल दिये है थोड़ा हिंदी में तो पेले वह आप टीक कर लिजिए कि कौन-कौन से चेप्टर निकल गये है और कौन-कौन से है तो पहले में जो बोलती हूं वह निकल गये है जो चेप्टर निकल गये जो हमें अभ्यास कर्म में नहीं है मलब हमको पढ़ना नहीं है तो टिक कर लिजिए हिंदी में जो निकल गये है वह चेप्ट निकल गया है चप्तर 14 यूग और में ये भी निकल गया है उसके बाद चप्तर 17 तूर्सी के पद ये भी निकल गया है और उसके बाद है 23 and 24 जब मैंने पहली पूस्तक खरीदी और दो है ये दोनों निकल गए है, तोटल 7 चेप्टर है वो निकल गए है, फिर से एक बार रिपीट कर देती हूं, चेप्टर 8, 13, 14, 17, 18, 23 and 24, ये निकल गए है, गुजराती में 8, 13, 14, 17, 18, 23 and 24, आज चेप्टर निकडी गया छे, साथ चेप्टर बरोबर, आपड़ा चेप्टर छे, जे कोर्स मां, ये एक बटिक कल यो, एक थी साथ, पच्छी नव दस, अग्यार बार, 15, 16, 29, 21, 21, 22, आटला चेप्टर आपड़े छे, आपड़े 15 चेप्टर लगीतों कम्प्लिट ठाई ग्यूतू, आपड़े 16 मूँ चे दोव इंटो केगा, ओके चेप्टर नवब्र 16, तो हम सुरू करते हैं, चेप्टर नवब्र 16, भारतिय संस्कूति में गुरु, सिस्य, सबंद, भारतिय संस्कूति मतलब जो हमारी पुरानी जो संस्कूरूती है भार्तिय उसमें गुरू और सिख्सिय उसके सबंद कैसे थे भार्तिय संस्कूरूती में गुरू और सिख्सिय के सबंद कैसे थे उसके बारे में हमको यह यहाँ पे एक गध्य दिया है लेखक है उसके आनन संकर माधवन स्री आनन संकर माधवन का जन्म केरल प्रदेश के कुलिन जिल्य में हुआ है श्री आनन संकर माधवन का जन्म केरेला के फुलिन जिले में हुआ है डोक्टर जाकीर हुकेंद के संगर्ष में आने से हिंदू मुसलिम के मदूर सबंदों के पक्सधर बन गए जब वो डोक्टर जाकीर हुकेंद हुसेंद थे उसके संपर्क में आये उसे मिले तब हिंदू और मुस्लिम का दोनों का मिलन हो गया था पक्स्थर बन गया थे महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन में भी माधवन जी का शक्रिय शवभाग रहा है जब गांधी जी ने भारत छोड़ो का आंदोलन किया उसमें भी आनन संकर थे उसने बहुत सवभाग दिया था उसका साथ दिया था जेल में रहेकर हिंदी भाषा का अध्यन किया जब उसको जेल में डाल दिया था तब उसने हिंदी भाषा का अध्यन भी किया जेल से छुट कर आप भारत ब्रह्मण को निकल पड़े जारे जेल थी छुईता पछी भारत प्रमण एटले के भारत फर्वामा निक्डि पड़िया आता बाद में बिहार में मंदार विधियापिट की स्थाप रागी पछी एने मंदार विधियापिट छे एनी स्थाप ना करिया थी मंदारो सन 1984 में अदेत मिशन ओर सन 1985 में शिव धाम अभिनव शिक्षा नगरी की स्थापना की एने 1904 सीमा अदवेत मिशन नामनी एक स्थापना करी नगरीनी औने 1905 सीमा सिव धाम अभिनव शिक्षा नगरीनी स्थापना करी मती अब आप तीनो संस्थाव के संचा लखे आ त्रणे संस्था मंदार विद्यापीट, अद्वेत मिशन और शिवधाम अभिनव शिक्षा आ त्रणे नुँ संचालन पोते करता हता मल्यालम तथा तमिल दोनों ही भासा ओपर पून अधिकार होने के बावजूद आपने हिंदी साहित्य में शुरुष्टी की महवेने मल्यालम पणा वड़ती आती औने तमिल पणा वड़ती री शारी दीते छत्ता पने हिंदी भासा जेल मा सीखी औने पछेणे हिंदी साहित्य मां सुरुष्टी करी मतलब के हिंदी साहित्य लखवानों जालू कईरू आपके विशयो में दार्षनिक्ता, आधुनिक्ता, एमा आध्यमिक्ता का बहु मुलिय है हमें एना जे विशयो छे, चेना उपरी साहीतिया लखे छे एमा कातो जोवालायक काई कोई, कातो अत्यानों आधुनिक काई कोई, अने कातो भग्वणने लगतु काई कोई छे बिखरे हीरे, अनलन, अनलत सलाफा, हिंदी आंदोलन, आमंत्रिक मेमान, आर्ती, उश्या, शंजिवनी, आधी आपकी प्रमुख रचनाये, जो मेन रचनाये है आमंत्रिक मेमान, बिहार राष्ट्र भसा परिशत द्वारा पुरुष्कृत है आमंत्रिक मिमान नाम की जो उसकी रचना थी उसको बिहार का राष्ट्र भसका परिशत का इनाम मिला है अब इस पाठ में किया है तो माधवन जी ने प्राचीन गुरु सिस्य परंपरा की गरिमा को स्पष्ट करते हुए वर्तमान सिक्षा प्रणाली पर परोक्स रूप में करार व्यंग किया है माधवन जी है उसने पीजाए कमपैरिजन की है और वर्तमान सिक्षा प्रंपराली है जो अभी की गुरु सिस्य का सबंप होता है उसमें करारा व्यंग किया है मतलब उसको सरखामनी किये और बाद में उसको दिखाया है कि अभी कितना अलग हो गया है हमारे समाज में व्यावसाइक सल्शकूत का बोलबाला है हमारे समाज में व्यावसाइक रूप से सल्शकूत भासा का बोलबाला रहा है इस कारण गुरु शिष्य सबंधों में परिवर्त नाया है एतला माटे जा अपड़ा गुरु सिष्य नों सबंध छे एमा पण परिवर्त नायवू छे पहले विद्यालै मंदिर के समान माणे जाते थे पेलाना जे विद्यालैयो साडाओ हती स्कुलो हती इस मंदिन नी जे मेने मानवामा आउतु हतु सिक्षा देना एक आध्यात्मिक अनुष्ठान था अने जे सिक्षक शिक्षा आपतो ओए एना माटे भगवान ने पामबानु एक साधन अतु शिक्षा आपी वह परम्शुक प्राप्तिका एक माध्यम था शिक्षा आपी ने इपोतना मणनी सांती अनुभवतो हतो गुरू उस जमाने में पेशे देखकर सिक्षा खर्दी नहीं जाती थी इजमानामा कोई फीज के उकई हतु नहीं कि आज वेशी स्थिती है प्रश्ण पुछाये उसने कि कि आज एसा है कि आज सिक्षा के सेत्र में वही निष्ठा वही त्याग नजर आता है सु पेला जे उच पेला जे सिक्षा आती जेमान निष्ठा जोवा मडती गुरू प्रत्यनी त्याग जोवा मडतों सिस्षे नो ये उसु अत्यार जोवा मड़े छे लेखक ने हमें अंतर मुख होकर सोचने के लिए बाध्य किया है आपड़े अंदर थी विचारी ने लेखक आपड़े विचारवनों मोको आई पोछे तो आपड़े पाठ जोईए हमारे समाज में व्योशाइक संस्कृती का बोल बाला है इसी कारण गुरु सिष्य सबंधों में परिवर्थ नाया है आपड़े अंपना समाज मा पेला संस्कृती आपड़े ज़े व्योशाइक संस्कृती छे एनुई वधारे मांग गती एनी बोल बाला आती एटला माटे ज गुरु सिष्य ना सबंधों छे परिवर्तन ठ्याजे पहले विद्हाले ये मंदिर के समान माने जाते थे पेलाना जमान नमाँजे साडावो हती इम मंदिर नी स्थान नी जेम मानवामा आओती हती शिक्षा देना एक आठ्यात्मिक अनुष्ठान था अने जे शिक्षा आपतो सिखसक एना माटे भगवन प्राप्ति माटे नूँ एक साधन अतू वह परमेश्वर प्राप्ति का एक माध्यम था मतलब कि शिक्षा देने से वो परमात्मा के साथ जूर सकता है एसा माध्यम उसको माना जाता था पेसे देकर शिक्षा खरदी नहीं जाती थी पेलाना जमानामा कोई फीस के उकाई लेवामा आउतू अतू नई आज स्थिती बिलकुल बदल गई है अना अत्याने आपना स्थिती जोई है तो बव बदुएमा चेंज थाई गई हूँ छे और अब सिक्षन कारिया पेट पालने का साधन बन गई है अत्यारे जे सिक्षन कारिया चाले छे इसू छे तो के कमा माटे नूँ एक साधन बनी गई हूँ छे पेट पालने का मतलब कमाने का एक साधन बन गई है जीसे भारतिया संस्कृती कहा जाना चाहिए वह आज भारतिया मानसिक स्थितीज में क्रियासिल नहीं है जिसकी जड़ सायत यूरोप में है जिसकी जर सायत यूरोप में है अत्यार आपडे जे भणावमा आवे छे जे आपणी संस्क्रूती छे, इ बदलाई गई छे, अनेनु कारण मुख्य छे यूरोप, सायद एनु कारण यूरोप छे, यूरोप एटले के बाड़नु देश भार्तियों के सार्वजनिक व्यववार में गुरु शिश्य शबन काही तदन रूप परिवर्तन हो गया है तन थाई गई उछे, यहां गुरु वेतन भोगी नहीं होते थे, पेलाणा जमानामा चे गुरु वता, जे सिक्सो को भणा होता, ए पगार लेवा माटे नता भणा होता, अने नसिस्य कोही सूल्क देना पड़ता था, अने नातो छोकरावने कोई एनी पैसा देवा पड़ पड़ती मा, कोई दी, विधिया छे, एने पैसा आपी ने कोई दी, कोई खरिदी हती, नई, आपने आ पड़ती आपना भारत मा हाती, नई, एल्ला पड़ती छे, इए आपनी छे, नई, आपना मिटी नी उपज नथी, शिक्षनालाई एक प्रकार के आस्रम, अथ्वा आस्रमनी जेवी होई, अने कातो एक मंदीर जेवी गणवा मा आओती, गुरुको साक्षात परमेश्वर्ही समझा चाता सा, सिस्य हता, जे विध्यार्थी हो हता, इपोताना जे गुरु हता, सिक्षको, एने भगवान मनता हता, शिष्य पूत्र से अधिक प्रिय होते थे, अने गुरु होई, एने सिस्य छे, जेना विध्यार्थी होई, पोताना पुत्र करता पड़ वधारे प्रिय होता, पोताना पुत्रने पछी प्रेम करता एटलो, एटलो एने सिस्य प्रेम करता होता, यहां सम्मान मिलना ही सक्ती पाने का रहश्य है, अहीं एक बीजाने सम् गुरु शिष्य ने आपता, शिष्य गुरु ने आपता, प्राचिन काल में गुरु की शिक्षादान क्रिया उनका आध्यात्मिक अनुष्ठान थी, प्राचिन काल माजे गुरु शिक्षा आपतो, ई एक आध्यात्मिक अनुष्ठान मानवामा आपतो, भग्वार नी पासे पोचवानों रस्तो मानवामा आउतो पर्मेश्वर प्राप्ती उनका एक माध्यम था कि आ विध्या आपणे आप सुविध्या थियो ने एतला माटे आपणने पर्मेश्वर प्राप्त थसे एक एनू माध्यम गणवामा आउतो वह आज पेट पालने का जरिया बन गई है पन अत्यारे एक पैसा कमावानों साधन बनी गई हुँ छे प्रारम में विविकानन को भारत में महत्वपुन स्थान प्राप्त नहीं हुआ पर जब उन्होंने अमेरिकन नाम कमा लिया तो भारत वासी दोड लगाए दोडे मालाए लेकर स्वागत करने गए पेला ज़े विविकानन हता इज भारत में जर रेता तेरे नुँ कोई महत्वा समत्थू नई पन ज़ारी अमेरिके मा गया औने नियान पोतानुँ नाम कमाई वो अने पच्छी ज़ारी भारत मा आईवा तेरे लोको दोडी नेने माडवा पेरानी अने नुँ स्वागत करवा लागिया बडलपकी मानस पेला भारत नो अतो तेरे ने कोई महत्वा आप तुनो तू पण जारे अमेरिका मायने महत्वाप्पमा आईवू तेर पछी भारत वड़ा हाता इलोकोर दोडी नेने माड़ाव पेरवा जाता हाता बिजु उदरन छे रविद्रनाट ठाकूर रविद्रनाट ठाकूर कोभी नोबल पुरशकार मिला तो बंगाली लोक दोड़े यह राग अलपलाते हुए अमादे ठाकूर अमादे कठोर सू पुत्र पेले रविद्रनाट ठाकूर का कोई भाव नहीं पुत्ता था बंगाल में लेकिन जब उसको नोबल पुरशकार मिला तो उसके बंगाली लोक थे वो दोड़ के उसका गान करने लगे कि अमादे ठाकूर अमादे ठाकूर सू पुत्र पहले उसकी कोई अच्छा ही नहीं देखता था लेकिन जब उसको नोबल पूरसकर मिला उसके बाद उसका नाम हुआ दक्षिन भारत में कुछ समय पहले तक भरत नाट्यम और कथक कली को नहीं पूछता था दक्षिन भारत का मेन है भरत नाट्यम और कथक कली लेकिन पहले उसके बारे में कोई नहीं पुत्ता था दक्षिन भारत में पर जब उसे विदेशों में मान मिलने लगा तो आस्चर येसे भारतवासी सोचने लगे अरे हमारी संस्कुती में इतनी अपूर्वा चीजे पड़ी थी क्या ज़ारे दक्षिन भारत में पोतानों जटू भारत नाटिया मने कथक कलिक त्यारे नों कोई भाव पुछतो अतो नहीं पन ज़ारे विदेशों में इने मान आपपा महिंडा त्यार पछि भारत वासी नेम थायू ले आतो आपड़ा संस्कुती नी चीज अती इके पर मोहित हो जाते थे भारत वासी होता एने पोतानी ज़े खुब सूर्ती छे इकोजी देखाणी नई पन ज़ारे बारना लोको एना वखाण कई रा त्यारे इलोको ने इसोंदर यो देखाणू जिस देख में गनान पाने के लिए मेक्स मुलर ने जीवन पर प्राथना की उस देख के निवासी आज जर्मनी और विलायत जना स्वर्ग जने जैसा नुभो करते है जिस देख में गनान पाने के लिए मेक्स मुलर का नाम आपने सुना होगा बरबर तो मैक्समूलन ने भारत देश में गनान पाने के लिए यहां आने की प्राथना की थी जबकि हमारे देश के लोग है वो जर्मनी या तो दूसरी ओर भी विलायती मतलब कि बाहर परदेश में जाने के लिए स्वर्ग मानते हैं स्वर्ग मनने जैसा अनुबो करते कि चलो हम यहां जर्मनी जाके आए या तो अमेरिका जाके आए तो स्वर्ग जैसा अनुबो है लेकिन वहां के लोग मेक्स मुलन नम के जो थे वो ग्रान प्राप्त करने के लिए भारत में आये थे भारत में आने के लिए उसने जीवन बर प्रात नाकी तो मुझे एक बार भारत जाने मिले तेकिन हमारे देश को हमारी संसुती नहीं दिखती और वो विलायज जाना पसंद करते उसको स्वर्ग मनते है एसे लोग को प्राचिन गुरु सिस्य सबन की महिमा सुनाना गध्यको गणित सिखाने जेसा व्यर्थ प्रयासी हो सकता है और एने आपणा जेब प्राचिन गुरु सिस्यना सबन थता जोई समझावा बेसी है तो एव उठाई के गध्याने आपणे गणित स्विखाड सिखवाडी है एना जेवो प्रयास्काईरो वह एव आपण लागे छे एक बार सुप्रशित भारतिय पहलवान गामा मुंबई आये थे अब एक बार सुप्रशित जे भारतिय पहलवान छे इक आये वो मुंबई उन्होंने विश्व के सारे पहलवानों को कुष्ती में चेलेंज दिया था एने विश्वना जेतला पहलवानों होई तकातवर होई एने कुष्ती मां चेलेंज है पिया थी अकबारों में यह समाचार प्रकासित होते ही एक पार्षी पत्रकार ने उतक्रुष्ट का वंस उनके निकट पहुच कर उनसे पूछा अवे एक समाचारवाई चायतले एक पार्षी पत्रकार तो यहनी पासे गयो अने यहने उत साथी पूई छू साहेब विश्व के किसी भी पहलवान से लड़ने के लिए आप तयार है विश्वनों कोईपण पहलवानों इताकातवार होए एनी साथे तमे लड़वा तयार छो तो आप अपने अमुक शिश्य से ही लड़कर विजई प्राप्त करके दिखाओ तो तमे तमारा सिश्यो होए तमे जने सिख्वाईड होए या कुस्ती एनी साथे तमे लड़ो औने एनी सामे तमे विजई प्राप्त करिने बताडो गामा आजकल के शिख्षा क्रम में रंगे नही थे मतलब एने जे आजकलनू जे शिख्षा छे उपलू चतलू ग्णान एमा एने शिख्षा प्राप्त नोती कई री एने जे पहला ना काणमा जे शिख्षा मडती आती इशिख्षा ने प्राप्त करेली आती अत्यानी सिख प्राचिन गुरु सीसे नों जशबंद तो एमाई रंगा एलो अतो एतले एने आ सब्द सामड़ी ने हेरान थाई गयो आखे फाड़कर उस पत्रकार का चेहरा ताक्ते ही रह गया एने आखे फाड़ी फाड़ी ने उला पत्रकारनी सामे जोतो रही यो बाद में में धीरेसे कहा वन पछेणे धीमे थी कहिऊ भाईसाहाब में हिंदूस्थानी हो भाईसाब हुँ एक हिंदूस्थानी छुँ हमारा अपना एक निजी रहन सहने अमारू पतानों एक रहनी स्कहनी ओई छे सायद इससे आप परिचित नहीं है तमे एने जानता नथी जीस लटके का आपने नाम लिया तमे जे छोकरानों नाम लिदू वह मेरे पसी नेकी कमाई मेरा खून है और मेरे बेटे से भी अधिक प्यार है जे मारा सीसियो छे इने में पसी नो पाड़ीने मेने सिख्वाएडू छे इमारा खूननी जेटलों महत वणवं चे मारा छोकरा कतापण मने वधारे प्यारू छे इसमे और मुझे में फरक ही कुछ नही है इन मारा जेवोच छे मारा मन इनमा कोईपण जातनों फरक छे नई मे लड़ा या व लड़ा दोनों बराबर ही होगा हुँ लड़ू के इ लड़े बनने के उठायू बराबर अमारी इस परंपरा को आप समझ ने की चेश्टा कीजे तमें अमारी या परमपरा छे एने समझवानी कोशिस करो हम लोगों को वन्स परमपरा से सिस्य परमपरा अधिक प्रिय है हमने जे मारी वन्स परमपरा मतलब के आपने जे छोकरानों छोकरों ये वन्स परा परा चलती हुए एना कतापड मने मारो सिस्य अधिक प्रिय छे ख्याती और प्रभाव में हम सदा यह चाते है कि हम अपने सिस्यों से कम प्रभावी रहे आपने मानता होए कि आपना सिस्यों छे एना थे आपने ओछा प्रभावीत थाई यानी हम यहीं चाहेंगे कि संसार में जितना नाम मेंने कमायाए उससे कहीं अधिक मेरे पिता कमायाए आपने उत्थाए कि में जटलू नाम कमायवू छे मारो एन्थी वधारे मारा पपानू नाम वधारे वोई मुझे लगता है आप हिंदूस्तानी नहीं हो एने उना पत्र करने सुगिदू कि मने लागे छे कि तमें हिंदूस्तानी नथी भारत में गुरू सिस्य सबंध का वह भव्यरूप आज साधूओ पहलवानों और संगीत कारों में थोड़ा बहुती सही पाया जाता है अत्यारे पण जे गुरू सिस्य ना पेलाना जे सबंध हता एनू भव्यरूप जोओ आए तो पेलाना साधूओ पहलवानों संगीत कारों आमामा थोड़ा कंचे आबदू जोहा मड़े छे पेलाना गुरू सिस्य सबंध जेवू महत्वनू भगवान रामकुरूष्ण बशो योग्य सिस्य को पाने के लिए प्रयत्न करते रहे भगवान रामकुरूष्ण हता एनू घणाम बदा वरस एक योग्य सिस्य प्राप्तकर माटे प्रयत्न करिया उनके जेसे व्यक्ति कोभी उत्तम सिस्य के लिए रो रो कर प्रात्ना करनी पड़ती थी आना जेवो उत्तम व्यक्ति अतो रामकुरुष्ण जेवो तो कोई उत्तम व्यक्ति न हुए एवा उत्तम व्यक्ति ने पण एक सिस्य गोत्वा माटे रोई रोई ने प्रांत ना करवे पड़ती भी जाने इसे समझा जा सकता है कि एक गुरु के लिए उत्तम सिस्य कितना महेंगा और महत्वा पुन होता है एक गुरु माटेनो सिस्य छे इकेवो महतोनो होई छे इ आपणने वात माथी चोवा मड़े छे संतान प्राप्ति वर्ग उने दुख नहीं देता पर बगेर सिस्य के रेने के लिए वो एकदम तया नहीं होते इस सबोने भगवन इशा का एक कथन सदा समरणी है आ सबोने भगवन इशा नुएक गथन चे ई आपणने हमेशा या दावे छे उन्होंने कहा था मेरे अनुयाई लोग मुझसे कहीं अधिक महान है मारा जे सीस्यों छे इस मारा करता पण महान छे और उनकी जूतियों होने की योग्यता भी मुझ में नहीं है एना पगनी जूति समान पण मारी योग्यता नथी यहीं बात है कि गांधी जी बनने की शम्ता जिन में है उन्हें गांधी जी अच्छे लगते है और वे ही उनके पिछे चलते पी है गांधी जी जी जव बन वोए एवी सम्ता जेनामा होए इन्हें गांधी जी सारा लागता आता और एतला मटे जी गांधी जी पाचर जता आता इन्हा रस्ता उपर जता आता सोरी विवेकानन सिर्फ उन्हें पसंद आएंगे जिन में विवेकानन बनने की अध्भूत सकती नहीं थे विवेकानन भी सिर्फ उन्हें ही पसंद करेंगे जो विवेकानन बनना जाता है जो वो इसी सकती है उसमें दिखाय देती है કવીતા કએ મરમગન ઓર રશીક શ્વયમ કવી સે અધિક મહાન હોતે कवी ताँ छे लखनार छे येंक तेने समझ्वावडो होई कोई रसिक मानस इकवी करता पण वदारे महान गणवामा आवे छे संगीत के पागल सुनने वाले ही शोयम संगीत कार से अधिक संगीत का रशाद छवान कते जेने संगीत बनाईवो होई, जे संगीत गायू होई जेने गीत एना कतेना सांपणवावडा होई इए अधिक रशादनो स्वाद माने है गीतनो यहां पूज्य नहीं पूजारी ही स्रेष्ट है जे पूज्य छे इस्रेष्ट नती पन जेनी पूजा करे छे इस मानस्रेष्ट गणाई छे यहां सम्मान पाने वाला नहीं सम्मान देने वाला महान है आपनी जे भारत्य संस्कुरूती छे इमाजेने सम्मान मणे एना कत्ता जे सम्मान देतो होई इ मानस नू महान गण्मामा आवे छे स्वयम पुष्मा में कुछ नहीं है पुष्म का सुन्दर्य उसे आने वाले की दुरुष्टी में है खाली फूल आपन दे गमे छे पन फूल छे इतो बूल बीदा सर्खाज गजवए पनी फूलने जे सुन्दर तरीके ओड़खेचे जे ने सुन्दर गणा मे छे जे आ फूल सुन्दर चे एम केवडों माणस छे एनो एनामा एवी जोवानी द्रस्टी छे सुन्दर जोवाने एतला माटे इज महान गणवामा आवे छे डुनिया में कुछ नहीं है जो कुछ भी है वो अमारी चा में है हमाई दस्टी में है आपने जेवु जोसु आपने जेवु राक्सी इच्छा एवु आपने जोवा मडे छे यहां अद्भूत भारतिये व्याख्या अजिपसी लग सकती है आदमने अलग लागे पर हमारे पूर्वजे सदा इसी पंच के यातरी थे आपना जे पूर्वज होता इब बदा आज रस्ता उपर चालता हता उत्तम गुरु में जाती भावना भी नहीं रहती छे सारो गुरो वोई उच्चु गुरु वोई एने कोई जाती साथे लागतू वडगतू नथी कितने ही मुसल्मान पहलवानोंने हिंदू चेले है केटला है मुसल्मान गुरु आता एने हिंदू शिष्यो आता और संगीत कारों के मुसल्मान शिस्य आते, गणा बदेवा संगीत कारों आता, जेने इना सिस्य आते एवदा मुसल्मान आता, यहां परक गूण की है, साधना की है और प्रतिमा की होती है, अहिं आपडे कोई नाती जाती नाती जोवाना, पड़िना मजे गूण रहेला छे, एने जुहामा आवे छे एना माजे साधना रहेली छे जे प्रतिमा रहेली छे जे भक तिने स्रद्धा रहेली छे एनी किम्मत होई छे नकी जाती प्रचाय आचार वीचार क्या धर्मकी नातो आपड़े जाती वीचार क्ये जोवो जोई और नातो एनो आचार वीचार आपड़े जोवो जोई मुझे किया लिखाया था एक विद्वान मुसल्मान ने ही मने एक मुसल्मान मिद्वान तो यह मने यह लखाय unstable उन्हों ने कभी नई सोचा का कि यह हिंडू है ओर मुसल्मान बनना चाहिए उन्धोने कोई दियाव स्वय चुनोतु के आ हिंडू छे आनाने मुसल्मान बनावो छोईए पूराने जमाने में मोलवी लोग बड़े बड़े रामाणी होते थे मतलब राम भगवानने मननारा पण हता और आज देहान तुमें भरत्मिया, रजित्मिया, आदिस अदिस संत्या में दिखाय देते और तेरा पने नाम जोई या मुसल्मान मा तो पण भरत्मिया, रंजित्मिया, एवान नाम जोवा मड़े छे आजके गुरु भी सिर्फ सेवा लेने के ही चतुर है देने में नहीं आजना जे गुरु छे एपन खाली सेवा लेवा मागे छे कोई कई देवा मागतू नथी उपनी सदों में आचार्योंने कहाए कि सेवा देने की चीज है लेने की नहीं सेवा तमें दई सको, लेवानी चीज नथी सेवा लेने के अधिकारी बच्चे, रोगी, असहाय और रूद बचोको परमेश्वरकाही मृत रूप समझ सेवा लेवानी चुटाय पीछे, सेवा रूपी पुजा से उनकी सकती को प्रजुलिच करने का समता ओशर दता रकने वाला ग्णानी और तपस्वी पुरोहित आजकल के गुरू नहीं रहे पेला जेवा जे सकती वाडाने पुजा माणना लोको अता एवा अत्यरापणा के जुवा माणता नथी किसी भी देव मंदिर की मुर्ती की सकती उतनी मात्रा तकी संभव है जितनी मात्रा तक उसके पुजारी की भाव पुजा में नेवत भावना परिरेती है जे पुजारी है ता देव मंदिन ना, मंदिरो ना जे पुजारी होई, इलोको नी सेवा केवी छे, इलोको पुजा कईरी तेक करे छे, एना उपर आदार राखे छे, एना थी विशेस काई होतु नथी, तो आपड़े आपाट सोड में पुरो कईरो गुरू सिस्य सबन, आमा काई न समझाणू हो, इतना पुछी सको, ओके, आगेर आपड़े पच्छेन लेक्टर मां चोईस हो, थेंक्यू, थेंक्यू,